Ayush Sharma को लेकर कई बार इस तरह की बातें कही जाती रही हैं कि उन्होंने सलमान खान की बहन Arpita से शादी इसलिए की ताकि वो खुद को इंडस्ट्री में बतौर एक्टर लॉन्च कर सकें। अंतिम और लव यात्री जैसे फिल्मों का हिस्सा रह चुके एक्टर ayush sharma ने बताया कि उन्हें तब भी ट्रोलिंग का सामना करना पड़ता है जब वो वैकेशन पर होते हैं। ayush sharma ने बताया कि कई बार जब लोग उन्हें मिलते हैं तो उनसे ये तक कह देते हैं कि वो सलमान खान का पैसा बर्बाद कर रहे हैं। आपको बता दें, ayush sharma और arpita khan की शादी 18 नवंबर 2014 को हुई थी। दोनों ने कुछ वक्त तक एक दूसरे को डेट किया और फिर शादी के बंधन में बंधने का फैसला कर लिया। अब उनके दो बच्चे भी हैं जिनके नाम आयत शर्मा और आहिल शर्मा हैं। ayush sharma ने Arpita से शादी के चार साल बाद फिल्म लव यात्री के जरिए Bollywood में डेब्यू किया था। पिछली बार उन्हें सलमान खान की फिल्म अंतिम में देखा गया था। ये उनके पांच साल के करियर में आई दूसरी फिल्म थी। आयुष खुद तो ट्रोलिंग का शिकार होते ही हैं, साथ ही उनकी पत्नी Arpita को भी लोग ट्रोल करते हैं। बॉम्बे टाइम्स के साथ बातचीत में ayush sharma ने कहा, Arpita एक बहुत स्ट्रांग और कॉन्फिडेंट लेडी हैं। मैं बहुत किस्मत वाला हूं कि वो मेरी पार्टनर हैं। वो खुद को जैसी हैं वैसा ही स्वीकार करती हैं। इस लगातार होने वाली ट्रोलिंग ने हमें प्रभावित नहीं किया है, क्योंकि Arpita ने शोबिज का ये हिस्सा भी देखा हुआ है। हालांकि मेरे लिए ये सब बिल्कुल नया था। ayush sharma ने बताया कि उन्हें क्या बात सबसे ज्यादा तकलीफ पहुंचाती है। आयुष ने बताया, जिस बात से मुझे सबसे ज्यादा तकलीफ पहुंची वो ये थी कि ट्रोल अपनी ही एक थ्योरी के साथ मेरे सामने आते थे कि मैंने Arpita से शादी पैसों के लिए की और खुद को बतौर एक्टर लॉन्च करने के लिए की थी, जबकि मैं Arpita से प्यार करता था और इसीलिए उससे शादी की थी। अच्छी बात यह है कि ये बात उसे भी पता है, मुझे ये पता है और हमारे परिवारों को भी पता है। आयुष ने बताया कि ऐसी खबरें भी आई कि शादी में सलमान खान ने मुझे रोल्स रॉयस गिफ्ट की थी, पर ये सब मनगढ़ंत कहानियां हैं। फिलहाल आप क्या कहना चाहेंगे दोस्तों इस पूरी खबर पर? अपनी राय हमें कमेंट में लिखकर अवश्य बताएं। मिलता हूं आपसे एक नए वीडियो में नई खबर के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।